पिश्गुरू बता रहा है, इस रेपोर्ट में देखे पूरी खबर चुनाव में हार के डर से विपक्ष एक बार फिर अपने उसी पुराने ठर्रे पर लोट आया है, फिर से प्रधान मंत्री मोदी को गाली देने उनका अपमान करने से बाज नहीं आ रहा, बिये मोदी जहां अपने हर चुनावी भाशन में विपक्ष के जूट की कलाई खोल र फिर से वखी राग अलापने लगे हैं, अजानक बीस तारिक को उनकी भाशा बदल गई, विश्व गुरू से स्वगोशित, विश्व गुरू से विश्व गुरू बन गए, इस बॉखलाहट की वजह पी-म का मंगल सूत्र वाला वो बयान है, पी-म ने कॉंग्रिस का मेनि मैनिफेस्टों खंगाल कर उन पर इटाक किया, तो अब बॉखलाहट पे कॉंग्रिस नेता जैराम रबेश एक और कदम आगे निकल गए, जिस नेता को पूरी दुनिया विश्व गुरू मानती है, उसे कॉंग्रिस महासरचिप जैराम रबेश च्या नाम दे रहे हैं, इस कि अदरायिए सुनीजे ये जो राजस्थान के पहले चरण के पहले इसका प्रचान नहीं किया था, मैनिफेस्टों हमने तीन तारिक को निकाना था, अप्रन्ति हो और चुनाव कब हो ए उननीस तारीक, तीन तारिक से लेकर उन्नीस तारिक तक प्षानमंत्री मौन्वरत प्रधार मंत्री मोदी चुनावी भाषणों में जनता को विपक्षी चेहरे का आइना दिखा रहे हैं तो ये बात उन्हें रास नहीं आ रही यही वज़ा है कि अपने गढ़ में खत्री को भाप्तिक हुए ये आइम आइम चीफ की आग बबूला हो रहे हैं मोदी के खलाफ हिटलर कार्ड खेलने में जुटे हैं भारत के वजीर आजम 133 को जनता के वजीर आजम जो कहते हैं जूट कहते हैं सबका साथ सबका विकास मरकल का भाशन नरेंदर मोडी का ऐसा नजर आ रहा था कि हिटलर बोल रहा है भारत का वजीर आजम नहीं बोल रहा है ये वही विपक्ष है जो सम्विधान पर सबाल उठाता है देश तो उड़ने की बात करता है धर्म के आधार पर आरक्षन का कार्ड खेलता है और मोडी को कभी दाना शाह तो कभी हिटलर बताता है ऐसे में पिये मोडी ने विपक्ष पर करारा जबाब दिया जब भी चुनावाता है तो एक ही घिसी पीटी टेप रेकर्ड बजाते रहते हैं कानों कानों में कहते रहते हैं जिखो अब भाजपावा ले आएंगे आरक्षन खतम कर देंगे भाजपा तो छोड़िये अरे खुट डॉक्टर बाबा साब आमबेड कर आकर के कहे न तो भी होने वाला नहीं है कॉंग्रे का उमीद बार कह रहा है कि गोवा में समिधान नहीं चलेगा यह जम्मो कश्मिर के लोग भी कहा करते थे आपने मोधी को आचिरवाद दिया आज उनकी बोलती बंद हो गई आज गोवा में समिधान को नकार रहे हैं कल पूरे देश में बाबा साब आमबेड करके समिधान को नकारने का पाप करेंगे पिछले दस सालों में देश की छवी जस तरह से पूरी दुनिया में चमकी है देश का मान सम्मान बढ़ा है देश ने एक नए आयाम को चुआ है उससे एक बात तो साफ है कि विपक्ष को ये रास नहीं आ रहा और यही वज़ा है कि चनावी मौसम में कॉंग्रेस और उसके सह्योगी दल पियम मोदी को फिर सब शब्द और गाली देने में चुट गए है लेकिन ऐसे में सवाल उफता है कि क्या पियम मोदी को गाली देने से उन्हें उनका जनाधार वापस में पाएगा चार जून को सारी तस्वीर साफ हो जाएगी प्रियम का जब पूरा भारत विश्व गुरू बनने की ओर अग्रिसर है ऐसे में एक गर्मा मै पद होता है प्रधान मंत्री विपक्ष को लग रहा है कि ये रास नहीं आ रहा है इस तरीके की बयान बासी कर रहा है विश्व गुरू कह रहा है बिल्कुल देखिए अगर हम अभी जालावार में मौझूद है यहाँ पर बीजेपी प्रत्याशी दुश्यन सिंग है जो की वसुन्द्रा राजे के पुत्र है तीन बार जीतकर वो हैट्रिक लगा चुके हैं चौति बार मैदान में लेकिन अगर हम विपक्ष के लगातार ये हमलों की बात करें तो कहीं नहें ये निता मानते हैं अगर बीजेपी कारİकरताओं की बात करें या फिर जमीनी यहाँ पर जो लोग हमें दिख रहे हैं आसपास उनका मानना है कि विपक्ष की बॉखलाहाट है जो इस तरीके से बया कर रही है साथ ही जो कॉंग्रिस का मैनिफेस्टो है उसमें लोग भी इतफाक रख रहे हैं कि मनमोहन सिंग के कारेकाल में कहा गया था समझ रहे हैं तो उनका सीधी तोर पर कहना है कि विपक्षी खेमा कितने भी बयान बाजी कर ले इस बार जो वोट है जो मद्दान है वो विक्सित भारत के नाम पर होगा क्योंकि भारत का जो कद है वो पूरे विश में काफी बड़ा है काफी बदला है और ऐसे में इस बद सुरक्षित महौल दिया है डबल इंजन के सरकार के लिए राजिस्थान के जनता तयार है तीसी बार भी हैट्रिक लगेगी 25-25 पर यह मायने रखता है कि जनता की क्या प्रतक्रिया है जनता का क्या नजरिया है तमाम मुद्दों को लेकर कि बहुत बहुत शुक्रिया प्रे इसमरती इरानी ने वॉडरा पर निशाना साथ है उन्होंने काए कि जगदेशपुर पर वॉडरा की नजर है जमीन खेत के कागस छिपा ने इस तरह के लगातार टिपड़ी की जारी है तो वार पलटवार का दौर जहां जारी है दूसरे चरण का चुनाब होना है 26 अप्र पिर से वॉडरा पर वार किया है और 20 माई को अमीठी में चुनाव है ऐसे में केंद्रे मंत्री स्मृती रानी जोर से चुनावी प्रचार करने में जुटी हुई है उन्होंने राउल गांधी के साथ साथ रोबर्ट वाडरा पर भी निशाना साथा है और अपनी इस बयान क इस बात को वो प्रियंका गांधी के एक बयान से जोन कर सही भी साथ कर रही है रिपोर्ट आपको दिखाते हैं उत्तर प्रदेश के हाई प्रोफाल सेटों में से एक है जहां 2019 में जनता ने गांधी परिवार के युवराज को नकार दिया और बीजेपी की स्मृती रानी को मौका दिया ऐसे में अमेठी में दोबारा कमल खिलाने के लिए केंद्री मंत्री दोगुनी उर्या के साथ चुनावी मैदान में है संस्वति शेत्र के गाउं गाउना सिर्फ प्रचार प्रसार कर रही है बलकि आमेठी के पुरुवसांसत राहूल गांधी और उनके जीजा जी पर भी हमलावर होती दिख रही है